पूरे देश की अलग-अलग जगहों पर लॉकडाउन के कारण करीब 17 लाख से ज्यादा बिहारी फंसे हैं। ऐसे में बिहार सरकार ने Patna High Court को रिपोर्ट दी है कि सभी को खाना, राशन और एक-एक हजार रुपए की मदद पहुंचाने का काम लगातार जारी है। साथ ही रिपोर्ट में सरकार ने साफ किया है कि लॉकडाउन में फंसे बिहारियों को, चाहे वो कोटा में हो या देश की किसी भी जगह, उनको वापस नहीं लाया जा सकता। डिजास्टर मैनेजमेंट डिपार्टमेंट के प्रिंसिपल सेक्रेटरी pratyay amrit ने रिपोर्ट में ये जानकारी दी है। उन्होंने कहा कि बिहार सरकार लॉकडाउन कानून और केंद्र सरकार की गाइडलाइन का सख्ती से पालन कर रही है, जिसके तहत फंसे हुए किसी नागरिक को भी वापस नहीं लाया जा सकता। हालांकि सभी को मदद पहुंचाई जा रही है। साथ ही उन सभी की शिकायतों को सुनने के लिए टेलीफोन नंबर, हेल्पलाइन नंबर और मोबाइल ऐप तक भेजे जा रहे हैं। News desk.